हेलो एब्रिवान न्यूलूज होम कीचेन में आप सभी का स्वागत हैं दोस्तों पनीर की सबजी तो हम सब को बहुत ही पसंद होती है और इसमें बहुत से वेरियेशन्स होते हैं बहुत तरह से पनीर की सबजी को बनाया जाता है लेकिन उसमें जो सबसे फेवरेट हम्यारी ह होती है वह होती है मटर पनीर तो आज मैं आपके लिए मटर पनीर की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसको मैंने बिल्कुल ही आसान तरीके से बनाया है और इसको खा करके आप होटल की भी मटर पनीर को भूल जाएंगे तो चले शुरू करते इसको बनाना इसको बनाने के इसको अच्छे से हम गरम कर लेंगे और इहां पर मैंने 1200 पनीर ले लिया है।ा उसको एपाने छोटे टकडू में काट लिया है। अब हम आज हमें मीडियुम कर देना है। और मीडियम आज पर हमें दीरे दीरे चलाते हुए पनीर को हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक तर लेना है, देखिए कितना अच्छा रंग आ चुका है पनीर पर, तो इस स्टेज पर हमें पनीर को निकाल लेना है, तो इसको एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं, और अभी इस दो प्याज, तीन टमाटर, दो इंच अद्रक के टुकड़े और दस से पंदरा लेसुन की कलियों का पेस्ट बना लिया है उसको भी हम इसमें डाल देंगे और इसको हम अच्छे से चला करके भूल लेंगे थोड़ा सा इसमें पानी भी डाल देंगे अब इसमें एक चौथा ही चमच हल्दी पाउडर, सवा चमच के करीब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर, दो चमच धनिया पाउडर और स्वादा नुसार इसमें हम नमक डाल देंगे और इसमें हम एक चुटकी हम हींग भी डाल देंगे और सभी मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे अब यहाँ पर मैंने 200 ग्राम के करीब यह फ्रोजन मटर ली है इसको मैंने पानी में बिगो करके 5-10 मिट रख दिया था और पानी हटा करके डाल लिया है अगर आपको ताजी फ्रेश मटर मिल जाती है तो आप भी यूज़ कर सकते हैं तो मटर को भी हम इसमें डालेंगे और धीमी आज पर इसको 5 मिनिट के लिए हम पकने देंगे तकल लगा देंगे और 5 मिनिट पकने देंगे 5 मिनिट जो है पकने के बाद देखे इस तरह हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है बीच बीच में हमें मसाले को चलाते भी रहना था तो इस तरह हम मसाले को अब तेज आज पर बढ़िया से एक दो मिनिट और फून लेंगे तो अब इसमें जो हमने पनीर को तल करके रखा था उसको भी इसमें डाल देंगे और आज हमें इस समय तेज ही रखनी है और एक दो मिनिट हमें पनीर को मसाले के साथ अच्छे से भून लेना है तो अब इसमें हम जितनी हमें ग्रेवी रखनी होगी उसे साब से हम इसमें पानी डाल देंगे तो देखिए मैंने यहाँ पर जितनी मुझे ग्रेवी रखनी है उसे साफ से मैंने पाई डाल दिया है अब इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं और इसको हम पकने देंगे तो इस समय अब हमको आज को मीडियम कर देना है और जब इसमें एक बढ़ियां सा उबाल आ जाए तो इसमें एक चौथाई चमच के करीब हमें गरम मसाले का पाउडर डाल देना है उसको अच्छे से मिला लेना है और ढख करके 5-7 मिनट मीडियम आज पर इसको हमें पकने देना है ताकि ग्रेवी जो है वो हमारी थोड़ी सी गाड़ी हो जाए तो देखिए 5-7 मिनट हो चुके हैं तो हमारी सबजी किती बढ़ियां तरे से पक चुकी है कितना अच्छा कलर आ गया तेल की नौरों पर नजर आ रहा है और देखने में भी बहुत ही टेस्टी लग रही है बहुत अच्छी खुश्बू भी आ रही है तो ये देखिए हमारी मटर पनीर अच्छी सी काड़ी सी बन करके तयार हो चुकी है अब इसमें हम बारी कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसको भी इसके साथ अच्छी से मिला लेंगे तो ये लेजे हमारी चटपटी, मसाले दान, एक दम होटर स्ट्राइल मटर पनीर बन करके तयार है तो इंजोई करिए इसको आप पूरी, डोटी, चावल किसी की भी साथ अब इसको इंजोई कर सकते हैं ये सभी के साथ बहुत पसंद आएगी आपको तो इसको जरूर घर पर बना कर ट्राइक कीजिएगा दोस्तों आप सभी से निवेदन है कि अगर आपको मेरी रेसेपेस पसंद आ रही हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सबस्क्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ओन करना मत भूलिएगा, ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको मिलती रहे आपर मैंने मटर पनीर को गर्म गरम पूरियों के साथ सर्फ किया है, तो इसका मज़ा आप गर्म गरम पूरियों के साथ लीजिए, बहुत ही बढ़िया लगती है, तो दोस्तों पूरा पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और इंस्टा और फेस्बूक पर मुझे फॉलो कीज़ेगा बेल आइकन को व्याइब कर देद फिर मिस्ते हैं टेक कियर बाइब